हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों जब लड़का और लड़की का breakup होता है तो दोनों को ही काफ़ी ज़्यादा हर्ट होता है, लेकिन अगर ये पहल इस बार लड़की की तरफ से हो तो लड़का काफ़ी ज़्यादा हर्ट हो जाता है और breakup के बाद वो कुछ चीज़ों को करना ट्राई कर देता है या फिर शुरू कर देता है। चलिए आज जानते हैं कि breakup होने के बाद लड़का किस तरीके की प्रतिक्रिया करता है। सबसे पहले वो लड़की को दोबारा से हासिल करने के बारे में ज़रूर सोचता है, फिर चाहे गलती लड़की की हो या लड़के की हो, वो सारी चीज़ों को भुलाकर बस उसे अपनी लाइफ में वापस लाना चाहता है, फिर चाहे वो सही काम करे या फिर गलत। इसीलिए अगर किसी लड़के का breakup होता है तो वो वापस से उस लड़की के साथ बातें करने के बारे में या फिर उसके दोस्तों से बातचीत करके उसके बारे में जानने के बारे में ज़रूर सोचता है। इसी के साथ साथ अगर वो इस चीज़ के अंदर नाकामयाब होता है और लड़की से बात नहीं कर पाता है और उसे अपनी लाइफ में वापस नहीं हासिल कर पाता है तो वो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताने लगता है, पुराने दोस्तों से वापस से बातचीत शुरू कर देता है। और ये वही दोस्त होते हैं जिन्हें उस लड़के ने अपनी गर्लफ्रेंड की वजह से एक साइड कर रखा होता है। उनसे वापस बातचीत करना, उनके साथ घूमने जाना, अपने आप पर ध्यान देना, व्यायाम करना, एक्सरसाइज करना, जिम में ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताना और सोशल मीडिया पर ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताकर अपने आप को बिजी रखने में लड़के माहिर हो जाते हैं। इसी के साथ साथ ऐसा करने से उन्हें अपने दुख को छुपाने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। लेकिन जब कभी वो अकेले में बैठे होते हैं और उनका लैपटॉप और सोशल मीडिया भी उनके साथ नहीं होती है तो अक्सर उन्हें अपनी गलती का एहसास ज़रूर होता है, क्योंकि एक रिश्ता जब टूटता है तो दोनों ही तरफ से गलतियां ज़रूर होती हैं। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि एक इंसान ज़्यादा गलती करता हो और दूसरा कम, लेकिन फिर भी लड़के को अपनी गलतियों का एहसास ज़रूर होता है और उसके बाद उसे अपनी गलतियों पर पछताने के अलावा कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता। सो दोस्तों, ये है कुछ ऐसी चीज़ें जो लड़के अक्सर breakup के बाद ज़रूर करते हैं। मेरी ब्यूटी, Health और रिलेशनशिप से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।